हेलो एंड वेलकम टू लवनीश सरकी क्लास आज की ये शिक्षा निदेशा ले राष्टे राज़ानिक शेत्र दिल्ली की वर्क्षीट वर्क्षीट नमबर अठारा जो की कक्षा आठवी के विद्यार्थियों के लिए हैं यह ली गई है विज्ञान विशे से और आज इसमें हम पाठ धातू एवं अधातू को जारी रखते हुए इसमें हम चल्चा करेंगे विस्थापन अभिक्रिया की तो चलिए बिना समय गवाय शुरुवात करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं अभी तक हम जान चुके हैं कि कुछ धातूं अधिक अभिक्रिया शील होती हैं तो कुछ कम क्रिया शील होती हैं और कुछ धातूं तो किसी से भी अभिक्रिया नहीं करते हैं अब हम धातूं की अभिक्रिया शीलता के बारे में विस्थापन अभिक्रिया की मदद से जानेंगे कि भाई वो धातू अभिक्रिया करती है अभिक्रिया शील है या कुछ कम अभिक्रिया शील है या बिल्कुल भी अभिक्रिया नहीं करती है तो ये जो विस्थापन अभिक् 100 ml के 5 बीकर ले और उन पर A, B, C, D और E चिनहित करें प्रतेग बीकर में 50 ml जल लेजिए फिर प्रतेग बीकर में दर्शाय गए पदार्थ तो यहां पर आपको एक एक बीकर में ये चीज़े लेनी है जैसे कौपर सलफेट और जिंक का टुकड़ा, बीकर B में कौपर सलफेट और लोहे की कील बीकर C में जिंक सलफेट और तामे की छीलन बीकर D में आइरन सलफेट और तामे की छीलन और बीकर E में जिंक सलफेट और लोहे की कील प्रतेक बीकर में दर्शाय गए पदार्थों में से प्रतेक का एक चमज डाल कर घोली इन बीकरों को बिना छेड़े कुछ समय तक रखा रहने दीजिए और अपने प्रेक्षन को लिखे यानि जो आपने अब्जर्व किया अब जो हुआ वो आप लिखे तो देखिए पहले जब हमने दो चीजों को मिलाया कॉपर सलफेट और जेंग किया लिखे की कील अलग-अलग बीकरों में डाली तो पहले इस तरीके सथा जब हम बाद में देखते हैं तो A और B का देखिए इन्होंने अभी क्लिया करी C, D और E में कोई चेंज नहीं आया अगर आप देखें यहां पर भी ऐसा है तो यहां पर भी ऐसा है प्रेक्शन, प्रेक्शन क्या लिखेंगे पीकर A में जिंक कॉपर सलफेट के विलियम में से कॉपर को विस्थापित कर देता है जो जिंक है वो कॉपर को हटा देता है रिस्थापित कर देता है जिसकी वज़े से कॉपर सलफेट का रंग नीला अद्रिश्य हो जाता है और बीकर के पेंदे पर कॉपर का भूरा पाउडर जमा हो गया तो बीकर A में देखो क्या हुआ कॉपर सलफेट प्लस जिंक अब बन क्या गया जिंक सलफेट प्लस कॉपर यानि कॉपर अलग हो गया कॉपर सलफेट प्लस जिंक में से क्या किया जब उन दों को मिलाया तो copper sulfate की जगे zinc ने ले ली और उसमें से copper अलग हो गया बीकर B में लोहे ने क्या किया copper sulfate के william में से copper को विस्थापित कर दिया तो देखा आपने copper sulfate लिया था हमने और लोहा मिलाया था बीकर B में हमने ये किया था ना copper sulfate और लोहा लेकिन जब उसका reaction हुआ तो वो iron sulfate बन गया और copper को उसमें अलग कर दिया हमने ये देखा कि बीकर C, D और E में कोई अभिकरिया नहीं होए जिसकी वज़े से उनमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ यहाँ नियम यह है कि केवल अधिक अभिकरिया शीर धातु कम अभिकरिया शीर धातु को उसके जलिये विलियन से विस्थापित कर देती है लेकिन जो कम अभिकरिया शीर धातु होती है वो अधिक अभिकरिया शीर धातु को विस्थापित नहीं कर सकती है तो आप देख रहे हैं सबसे पहले मतब तो इसमें जो ज़्यादा अभी क्रिया वाली होगी वो कौन होगी जिंक फिर उसके बाद आइरन और उसके बाद कॉपर इस तरीके से इनका क्रम भी बनता चला गया हमें पता चल गया जिंक सबसे ज़्यादा अभी क्रिया शील है फिर उससे कम लोहा है और उससे कम जो है वो कौपर है अब चलते हैं अपने प्रश्ण उतर की ओर तो स्वैम को जाचने के लिए कुछ प्रश्ण है प्रश्ण नमबर एक कौपर विलियन और कौपर का रंग कैसा या क्या होता है देखी कौपर विलियन का रंग नीला तथा कौपर लाल द्रव्यमान के रूप में लाल रंगा होता है फिर दूसरा प्रश्चन है कि कौपर जिंक के विलियन में से जिंक को विस्थापित नहीं कर पाता क्योंकि कॉपर जिंक की तुलना में कम अभिक्रियाशील होता है इसलिए वो जिंक को नहीं हटा पाया फिर इसके बाद है जिंक, आइरन, कॉपर को अभिक्रियाशील ताकि घटे करम में विवस्थित कीजिए यानि सबसे पहले ज़्यादा अभिक्रियाशील, फिर उससे कम, फिर सबसे कम तो इन सब में हमने देखा यह सब में जो ज़्यादा अभिक्रियाशील है वो है जिंक, फिर उसके बाद लोहा और उसके बाद कॉपर फिर है प्रशन नमबर चार क्या होता है जब एक लोहे की कील को कौपर सलफेट के विलियन में रख दे तो जब लोहे की कील को कौपर सलफेट के विलियन में रखा जाता है तो उनके बीच अभिक्रिया होती है और copper sulphate का रंग नीले से बदल कर हरा हो जाता है क्योंकि लोहा copper की अपेक्षा अधिक सक्री अधातू है और उसके बाद पांचवा प्रश्ण अभी क्रिया को पूर्ण कीजिए zinc प्लस क्या लगाएं जो zinc sulphate और copper बन जाएगा याद कीजिएगा तो zinc के साथ हम क्या मिलाएंगे copper sulphate को तो फिर वो क्या बन जाएगा zinc sulphate और copper उसमें से अलग हो जाएगा इस तरीके से हमें इन प्रश्णों का उतर देना है तो अब हमने telegram app पर भी अपना चैनल लवनीश सर की class बनाया है जिसका link आपको description box में इस video की description box में मिल जाएगा वहां से आप हमारे channel के साथ जोड़िए और जो सारे link है इस video का भी और जो आपकी class के दूसरे links है वो एक साथ आपको एक जगह पर मिल जाएगी so now that's all for this worksheet मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस channel और वीडियो को like कीजिए share कीजिए और अगर नए हैं तो subscribe भी कीजिए याद रखिएगा घर से बाहर निकलते समय मास कवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीका करन जरूर करवाएं क्योंकि कोरोना को हराना है और जिन्दगी को एक बार फिर से स्वहाना बनाना है इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाई